ठीकमगड जिले के खरगापुर सामुदाइक स्वास केंदर में लगाता लापरबाही सामने आ रही थी और प्रसुताओं के द्वारा नर्सों पर हजारों रुपए लेने के आरोप लगाये गए थे साथी सामुदाइक स्वास्त केंद्र में ना तो प्रसव करने आई महिलाओं को ना तो बिचाने ओडने के लिए कपड़े मिलते और नाही चाय नाश्ता दिया जोता जन्म प्रमान पत्र बनवाने के नाम पर भी रुपए लिये जो आ रहे थे इस प्रकार के मामले की खबर होने के बाद गुरुवार को SGM सौरव मिश्वा ने खरगापूर सामुदाइक स्वास केंदर का नरिक्ष्वन किया जहाँ पर कई लोगों ने नर्सों द्वारा रुपए लिनी का रूप लगाया साथ ही SGM और खंड़ चुकिस्ता अधिकारी के समध छित गाहियों ने पताया कि यहाँ पर जन्म प्रमान पत्रेवं डिलेवरी कराने के नाम पर नर्सों द्वारा रुपए लिये ज़ाते है और रुपए ना देने पर उन्हें टीकम गर्ट रैपर करने की धंकी दी जाती है जब SGM ने नर्सों को बुलाने के बाद कही तो नाई डूटी पर तैनाज स्टाप नर्स घर जा चुकी थी जिस पर SGM और सौरम विश्वा नहीं खंड़ चिकिस्ता अधिकारी डॉक्टर से धारत रावत को निर्देश दिये कि वो उक्त मामले को गब भीता से लिए और किसी भी प्रकार से तग्राईयों को परेशान नहीं होना चाहिए साथ अगर प्रसुती महिलाओं को परेशान या उनके साथ किसी प्रकार से गलट विहवार किया जाता है तो उन पर कारवाई भी की जानी चाहिए प्रसूताओं जो परिवार जन आते हैं उनको दिक्कत है या पैसे के लेंदेन की भी कुछ शिकायते आई और जितनी भी सिकायते में जो समचार प्रक्रों के मर्जन से 3-4 प्रकंड जो सामने आए हैं उन सभी सिकायत करता या जो भितवत हैं उनको बुलाए गया है और दोक्रे साथ यहां पर उनसे पूछेंगे यदि पैसे लिए हैं तो तक्काल बापस करवाएंगे